अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 19 फरवरी से लेकर 25 फरवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो टैरो रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। लेडीज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टेन ऑफ पेंटिकल्स। सबसे पहली चीज़ ये मनी का कार्ड है। तो इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में मनी, पैसा, मेटलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड किसी लेवल पे किसी तरीके से या तो आपको गेन हो रहा है, फ़ायदा हो रहा है, या फिर इन्हीं चीज़ों पे आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं या इन्हीं चीज़ों को आप ज़्यादा अहमियत, ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, क्योंकि ये कार्ड फैमिली को भी रिप्रेजेंट करता है और प्रोफेशनल फ्रंट में जो भी लोग हमारे साथ काम करते हैं वो एक तरीके से हमारी फैमिली मेम्बर्स बन जाते हैं। तो कहीं उनका सपोर्ट रहता हुआ दिख रहा है या फिर आप उनसे ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, और सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन ये कार्ड कहीं long term stability, long term security की भी बात करता है। तो या तो आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी महसूस कर रहे हैं, या फिर आपके मन में सोच चल रही है कि क्या करें। इनफैक्ट मैं कहूँगी कुछ के लिए हो सकता है प्लानिंग भी चल रही है कि क्या करें जिससे कि long term financial, professional security, stability आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में ला पाएँ। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है आपकी ज़्यादा मीटिंग्स हो रही हैं, कोई इवेंट हो रहा है, कोई गेट टुगेदर आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है। ओवरऑल ये वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि थोड़ी सी कंफ्यूजन किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही इस वीक रह सकती है। और अगेन मैं कहूँगी रीज़न सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन सेवन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है या तो बहुत सारी चीज़ें आपके माइंड में चल रही हैं या फिर आपकी लाइफ में चल रही हैं और इसी वजह से या फिर अदरवाइज भी आप अपने गोल मकसद पे नहीं फोकस कर पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आपको कोई डिसीजन चॉइस लेनी है, आप नहीं ले पा रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी आप चाहते हैं उसी से रिलेटेड विजुअलाइजेशन तो बहुत चल रही है, ख्वाब बहुत देख रहे हैं, विजन क्रिएट कर रहे हैं, लेकिन प्रैक्टिकल रियलिस्टिक स्टेप्स या तो आप नहीं ले रहे हैं या फिर आप नहीं ले पा रहे हैं। और दोनों ही सिनेरियो में अगर थोड़ा सा प्रैक्टिकल, थोड़ा सा रियलिस्टिक आप अपने गोल, अपने मकसद को लेकर इस वीक हो जाएंगे, जो भी चाहते हैं उसी से ही रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स लें, नो मैटर what, तो इस वीक की एनर्जीज को आप बेहतर कर पाएंगे।
एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए न्यू मून इन Gemini का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कम्युनिकेशन is the key. तो जो भी आप करें अपने कम्युनिकेशन को, जो लोग आपके आसपास हैं, भले ही वो आपके प्रोफेशनल फ्रंट से हों या पर्सनल फ्रंट से हों, उनके साथ अपना कम्युनिकेशन ठीक रखें। एंड दूसरी बात जो इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, अपने सेल्फ से कम्युनिकेशन ठीक रखें। मैंने इससे अपने सेल्फ से कम्युनिकेशन ठीक रखें मीन्स अपने सेल्फ से कम्युनिकेशन पॉजिटिव रखें। थोड़ा सा फिर से मैं कहूँगी ख्याल रखें कि नेगेटिव सेल्फ टॉक आप खुद के साथ ना करें। ऐसा करेंगे तो इस वीक को काफ़ी बेहतर करेंगे, नहीं तो परेशान हो सकते हैं। और ख़ासकर पर्सनल फ्रंट में एक कन्फ्यूजन ज़्यादा रहती हुई दिख रही है, तो आप ख्याल रख के इस चीज़ को अवॉइड कर सकते हैं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Libra साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे और सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फाइव ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह सकते हैं। मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि कुछ चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं और कुछ के लिए हो सकता है स्पेसिफिकली आपकी बहुत हाई एक्सपेक्टेशंस थी, आपको लग रहा था ये काम आपका हो जाएगा और आप बहुत उम्मीद लगा के बैठे हुए थे और वैसा इस वीक नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से आप थोड़े से या फिर कुछ के लिए हो सकता है ज़्यादा मायूस हो रहे हैं, परेशान हो रहे हैं। और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ, ऑल इज़ not lost, यानी कि कुछ चीज़ें ज़रूर हैं जो आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं या फिर कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि किसी लेवल पे किसी तरीके का नुकसान भी हो रहा है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें हैं आपके प्रोफेशनल फ्रंट में जो आपके हिसाब से चल रही हैं। और थोड़ा सा भी अगर आप अपनी एनर्जीज़ में एक शिफ्ट लेकर आएंगे, उन चीज़ों को देखेंगे जो आपके हिसाब से चल रही हैं, एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में आएंगे, जो चीज़ें you know आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं या जिनमें छोटे मोटे इश्यूज मसले रह रहे हैं, आप उनको भी इम्प्रूव कर पाएंगे। तो नटशेल में एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा पॉजिटिव नज़रिए के साथ चीज़ों को डील करना बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा करेंगे इस वीक की एनर्जीज़ को बहुत बेहतर करेंगे, नहीं तो फिर थोड़ा परेशान रह सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि किसी news, message, email, phone call का अगर आप वेट कर रहे थे तो इस वीक आपको मिलता हुआ दिख रहा है। और कहीं इसी news, message, phone call, email की वजह से या फिर अदरवाइज भी एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट रहते हुए दिख रही है। लेकिन देखिए पेजेस टैरो में कहीं बच्चों को भी रिप्रेजेंट करते हैं तो बहुत एक चाइल्डिश सा एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट रहता हुआ दिख रहा है। और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि ख्याल रखें, जोश में होश ना खोएं, क्योंकि देखिए वॉन्ड्स का कार्ड है तो एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट को रिप्रेजेंट करता है। ऊपर से छोटे बच्चे आपने देखे हैं कितने ज़्यादा हर चीज़ को लेकर एंथुजियास्टिक होते हैं, तो यहाँ पर डबल एंथुजियाज्म आ जाता है। और ऐसे में क्या होता है कि हम इम्पल्सिव हो जाते हैं, जल्दबाजी करते हैं, बिना सोचे समझे चीज़ों को डील करते हैं, थोड़े से या फिर काफ़ी मैच्योर भी हो जाते हैं। तो इन्हीं चीज़ों का अगर आप ख्याल रखते हैं इस वीक, तो इस वीक की एनर्जीज़ को बहुत बेहतर करेंगे। नहीं तो देखिए इमेच्योरिटी में या फिर जल्दबाजी में रॉन्ग एक्शन इनिशिएटिव्स ले सकते हैं, जिसको लेकर बाद में परेशान हो सकते हैं। और देखिए थोड़े से इन्हीं एनर्जीज़ की वजह से रेस्टलेस और एंग्शियस भी आप हो सकते हैं, लेकिन जो भी चीज़ें मैंने आपको बताई अगर आप उनका ख्याल रखते हैं तो इस चीज़ को भी आप ओवरकम करेंगे। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए फुल मून एक्लिप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कंक्लूजन्स are with in reach. तो किसी भी चीज़ पे आप बहुत टाइम से काम कर रहे हैं, कुछ के लिए प्रोफेशनल फ्रंट हो सकता है, कुछ के लिए पर्सनल फ्रंट हो सकता है, कहीं वो चीज़ कंप्लीशन के नज़दीक आती हुई दिख रही है। होता है ना कभी-कभी हमें लगता है कि हमने इतना you know time invest किया या फिर हम इतने टाइम से इस चीज़ के ऊपर एफर्ट कर रहे हैं और ये कंप्लीट ही नहीं हो रही, ये ख़त्म ही नहीं हो रही। तो इस वीक आपको ऐसा लग सकता है कि फाइनली you know वो चीज़ आपकी कंप्लीट हो रही है। गाइडेंस के हिसाब से देखें तो जो इनकम्प्लीट चीज़ें हैं उनको कंप्लीट करने पे फोकस करें आगे बढ़ने से पहले। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए पाइसेस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी सी के समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू, वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप चीज़ों को लेकर, सिचुएशंस को लेकर या अदरवाइज़ भी काफ़ी इमोशनल, सेंटिमेंटल, सेंसिटिव होते हुए दिख रहे हैं। और देखिए जब भी, भी हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं हम जल्दी हर्ट होते हैं, क्योंकि हमें छोटी-छोटी सी बातें बुरी लगती हैं या फिर हम उनको अपने दिल को लगा लेते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि हार्ट और माइंड का बैलेंस आप ज़रूर रखें, क्योंकि स्पेशली प्रोफेशनल फ्रंट में जब हम ज़्यादा दिल से काम लेते हैं तो फिर हम हर्ट होते हैं। या फिर देखिए अगर मैं प्रोफेशनल फ्रंट की ही भाषा में आपसे कहूँ, हम एक प्रोफेशनल एटीट्यूड खोते हैं जिसका एहसास हमें उस वक्त नहीं होता, लेकिन बाद में हम बहुत परेशान होते हैं, क्योंकि प्रोफेशनल फ्रंट में अगर हमने प्रोफेशनल एटीट्यूड नहीं रखा तो हम चीज़ों को ठीक से नहीं डील कर पाएंगे। दूसरी चीज़ ये कार्ड कहता है कि आप ख्वाब तो बहुत देख रहे हैं, आप सपने तो बहुत बुन रहे हैं, लेकिन कहीं प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से उनको आप डील नहीं कर रहे हैं, या फिर एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक अप्रोच मिसिंग रहती हुई दिख रही है। तो इन्हीं दोनों चीज़ों का ख्याल रखते हैं, इस वीक को आप बेहतर कर पाएंगे। नहीं तो फिर इस वीक तो नहीं एहसास होगा, लेकिन आगे चल के आप थोड़ा सा रिग्रेट कर सकते हैं या फिर परेशान हो सकते हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए पेज ऑफ कप्स का कार्ड है। तो कहीं देखिए ये दोनों ही कार्ड सिमिलर सी एनर्जीज की बात करते हैं और पर्सनल फ्रंट में भी कहीं सेम सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे आप ओवर इमोशनल, ओवर सेंटिमेंटल हो रहे हैं और साथ ही साथ सेंसिटिव भी हो रहे हैं। छोटी छोटी सी बातें आप दिल पे लगा रहे हैं, छोटी छोटी सी बातें के लिए आप हर्ट हो सकते हैं या फिर मैं कहूँगी बहुत इमोशनल हो रहे हैं। किसी भी news, message, email, phone call का अगर आप वेट कर रहे हैं, स्पेसिफिकली कहीं से इनविटेशन की वेट कर रहे हैं या फिर किसी लव्ड वन के एक लविंग केयरिंग मैसेज का आप इंतज़ार कर रहे हैं, तो इस वीक आपको मिलता हुआ दिख रहा है। लेकिन इस चीज़ का ख्याल रखें कि आप इमेच्योरिटी के साथ चीज़ों को ना डील करें, क्योंकि पेजेस टैरो में बच्चों वाली एनर्जीज़ को भी रिप्रेजेंट करते हैं, तो बहुत सारे चांसेस हैं कि आप बहुत इमेच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं। और अगर आप इन्हीं सब चीज़ों का ख्याल रखते हैं, यानी कि मैच्योरिटी से चीज़ों को डील करते हैं, थोड़ा सा ओवरऑल ही इस वीक हार्ट और माइंड का बैलेंस रखते हैं। प्रोफेशनल फ्रंट में माइंड के हिसाब से ज़्यादा चीज़ों को करना है और पर्सनल फ्रंट में अगेन एक बैलेंस रखेंगे तो इस वीक को आप बेहतर कर पाएंगे। नहीं तो फिर बहुत एक you know emotional sentimental वाली एनर्जीज इस वीक रह सकती हैं। फिर से कहूँगी, जिसका एहसास आपको इस वीक नहीं होगा या फिर इन्हीं एनर्जीज की वजह से कुछ इश्यूज, कुछ मसले हो रहे हैं, उनको इस वीक नहीं रियलाइज़ कर पाएंगे, लेकिन आगे चल के आप परेशान हो सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए bring love into the situation का कार्ड है। तो जो भी चीज़ को करें लविंगली करें, फ्रस्ट्रेटेड ना हो, परेशान ना हो, गुस्सा ना करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए द सन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है रिलीज़। और देखिए रिलीज़ के अगर हम लिटरल मीनिंग को देखें तो कहीं किसी चीज़ को let go करने की बात करता है। और देखिए रिलीज़ और let go हम तभी करते हैं जब हमने किसी चीज़ को पकड़ कर रखा है। तो हो सकता है कि कुछ टाइम से या फिर इस वीक अगर किसी भी चीज़ को आप बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं तो यहाँ पर कार्ड की तरफ से मैसेज है कि आप उसको रिलीज़ करें, या फिर आप खुद ब खुद ऐसे ही एनर्जीज़ में हैं जहाँ पे आप चीज़ों को रिलीज़ कर रहे हैं, आप चीज़ों को let go कर रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सब कैंसेरियंस के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी एक पर्टिकुलर तरीके से आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में काम कर रहे थे, यानी कि आप बहुत रिजिड हो रहे थे, बहुत फिक्सेटेड हो रहे थे, और इस वीक आप एक फ्लेक्सिबिलिटी के साथ काम कर रहे हैं। कहीं बहुत ज़्यादा आप लकीर के फ़कीर नहीं बन रहे हैं, या फिर अगेन मैं कहूँगी फिक्सेटेड नहीं हो रहे हैं, फ्लेक्सिबिलिटी रहती हुई दिख रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी आइडिया, या फिर किसी जगह, किसी जॉब, किसी प्रोजेक्ट, किसी टीम या फिर किसी भी चीज़ को आपने टाइटली पकड़ कर रखा हुआ था, आप बहुत क्लिंग कर रहे थे, उसको आप रिलीज़ कर रहे हैं, उसको आप let go कर रहे हैं। और जो कैंसेरियंस ऐसी एनर्जीज में नहीं है, बहुत ही क्लियरली रिलीज का कार्ड आपको उन्हीं चीज़ों को let go करने की बात करता है। या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि ओवरऑल ब्रॉडर लेवल के लिए एक फ्लेक्सिबल अप्रोच रखने की बात करता है। और अगर ऐसी ही एनर्जीज में आप रहेंगे तो इस वीक को जाहिर सी बात है बेहतर करेंगे। और थोड़ा सा भी आप ज़िद्दी हुए, स्टबन हुए, फिक्सेटेड, रिजिड हुए तो परेशान हो सकते हैं। और देखिए रिलीज़ का कार्ड एंडिंग बिगनिंग की भी बात करता है, तो किसी लेवल पे किसी तरीके से किसी भी चीज़ को लेकर आपके प्रोफेशनल फ्रंट में, मैंने अभी बताया प्रोजेक्ट, टीम, जॉब, जगह, थॉट प्रोसेस, बिलीफ सिस्टम, उसको लेकर एक एंडिंग बिगनिंग या तो आप कर रहे हैं या फिर हो रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड बहुत एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। कहीं किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड बहुत एक बोल्ड, करेजियस एनर्जीज की भी बात करता है। तो या तो आपकी ऐसी एनर्जीज हैं जहाँ पर इस वीक आप किसी से भी डर नहीं रहे हैं, घबरा नहीं रहे हैं और कोई भी बोल्ड डिसीजन, चॉइस अगर आपको लेनी पड़े आप बिंदास you know लेते हुए दिख रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि बिना सोचे समझे आप ये डिसीजंस और चॉइसेस ले रहे हैं, बहुत मैच्योरिटी के साथ, एक करेज और बोल्डनेस के साथ आप चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं। जो भी आपका गोल है, मकसद है, उसी से ही रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव भी, इनफैक्ट मैं कहूँगी बहुत डेयरिंग एक्शन इनिशिएटिव्स आप लेते हुए दिख रहे हैं। ओवरऑल के लिए कहीं एक एडवेंचरस वाली एनर्जीज इस वीक स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं, क्योंकि एक किंग का कार्ड है, कुछ के लिए हो सकता है कि कोई मेल फिगर है या फीमेल है जिनकी मैस्कुलिन एनर्जीज हैं, उनकी तरफ से बहुत आपको एक मोटिवेशन मिल रही है, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिल रहा है। नहीं तो फिर ये आप ही की एनर्जीज हो सकती हैं कैंसेरियंस। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए your hard work is paying off का मैसेज है। तो पीछे किसी भी चीज़ को लेकर आपने बहुत हार्ड वर्क किया, बहुत मेहनत करी, तो इस वीक उसका एक पॉजिटिव रिजल्ट, उसका एक पॉजिटिव आउटकम आपको मिलता हुआ दिख रहा है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सैटर्न का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of beige, brown इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है वाइस काउंसलर, और ये कार्ड सबसे पहली चीज़ कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आप महसूस कर रहे हैं, या फिर जो भी हो रहा है आपको ऐसे लग सकता है कि अब वो स्टेबिलिटी, अब वो सिक्योरिटी जो आप चाह रहे हैं अपने प्रोफेशनल फ्रंट से, वो आपको मिल जाएगी। बहुत ही रिजिड, बहुत ही फिक्सेटेड होकर आप चीज़ों को कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे रिजिड एनर्जीज एक पॉजिटिव तरीके से रहती हुई दिख रही हैं, यानी कि डिसिप्लिन मेंटेन कर रहे हैं, आप रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं, आप चांस नहीं लेना चाह रहे हैं, ट्राइड एंड टेस्टेड तरीकों से ही आप चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं। होता है ना जो एक सेट फॉर्मूला है जिससे कि हमेशा ही फ़ायदा होता है या फिर चीज़ें ठीक रहती हैं, उसी के हिसाब से आप चीज़ों को कर रहे हैं, नए तरीके से, नए हिसाब से आप चीज़ों को नहीं करना चाह रहे हैं। और इसके लिए सब लियोस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन कार्ड के हिसाब से देखें तो आप बहुत सेफ सिक्योर होके आगे बढ़ना चाह रहे हैं, आप इम्पल्सिव नहीं हो रहे हैं, रिस्क नहीं ले रहे हैं, चांस नहीं ले रहे हैं। और लिटरली इस कार्ड को देखें तो वाइस काउंसलर के हिसाब से हो सकता है कि आप किसी को काउंसलिंग एडवाइस दे रहे हैं या फिर किसी से गाइडेंस काउंसलिंग एडवाइस आप ले रहे हैं। ओवरऑल के लिए प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड ये वीक काफ़ी अच्छा या फिर ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एस ऑफ कप्स का कार्ड है। क्या बात है लियोज, ये कार्ड भी बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज की बात करता है। तो ओवरऑल ही ये वीक आप लोगों के लिए ठीक ठाक या फिर बढ़िया जाता हुआ दिख रहा है। अभी हमने देखा प्रोफेशनल फ्रंट में एक स्टेबिलिटी सिक्योरिटी आ रही है या फिर आपको ऐसा लग रहा है आ जाएगी। और पर्सनल फ्रंट में एक नई बिगनिंग किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से या तो हो रही है या फिर आप करना चाह रहे हैं, और ये नई बिगनिंग या फिर जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है एक हैप्पीनेस, जॉय आपको देता हुआ दिख रहा है या फिर आपको मिल रही है। एंड आप काफ़ी इमोशनल सेंटिमेंटल भी होते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है किसी भी तरीके का गेट टुगेदर, सेलिब्रेशन या फिर इवेंट भी आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है जिसमें आप इन्वॉल्व हो रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं, काफ़ी आप इंजॉय भी करते हुए दिख रहे हैं। तो ओवरऑल के लिए देखिए एक हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन, सेलिब्रेशन किसी भी लेवल पे रहती हुई दिख रही है। देखिए सेलिब्रेशन हमेशा ही पार्टी, गेट टुगेदर नहीं होता है। जब हम खुद की ही कंपनी एंजॉय कर रहे होते हैं, अच्छे से you know चीज़ों को एंजॉय कर रहे होते हैं, खाना पीना एंजॉय कर रहे होते हैं, तो वो भी एक सेलिब्रेशन होती है। तो कुछ के लिए इस तरीके की सेलिब्रेशन हो सकती है, कुछ के लिए लिटरली हो सकता है पार्टी हो रही है, गेट टुगेदर हो रहा है। एंड येस देखिए यहाँ पे एस ऑफ कप्स का कार्ड कहीं ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग की भी बात करता है और ये भी इस वीक किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से इस वीक रह सकता है।
एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए नॉर्थ नोड का कार्ड है और ये कार्ड कहता है step out of your comfort zone. तो हो सकता है कि देखिए आप अपने कंफर्ट जोन में किसी भी चीज़ को लेकर हैं और यहाँ पे बहुत ही क्लियर मैसेज है, जो भी आप पाना चाहते हैं, आपका गोल है, आपका मकसद है, वो आपके कंफर्ट जोन से उस तरफ है, तो उससे बाहर निकलना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए मार्स प्लैनेट का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए वर्गोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइन ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हैं। और देखिए जब भी भी हम ओवर थिंकिंग करते हैं तो पॉजिटिव थॉट्स नहीं आते, नेगेटिव ही थॉट्स आते हैं। और जब भी भी नेगेटिव थॉट्स आते हैं तो हम खुश रह ही नहीं सकते, हम परेशान होते ही होते हैं। अब यहाँ पर देखिए कुछ वर्गोस के लिए हो सकता है कि वाकई में कोई सॉलिड रीज़न है, लेकिन देखिए most of the times Virgos जो भी चीज़ें एक्सटर्नल लेवल पे हमारे हिसाब से नहीं हो रही होती हैं, यहाँ पे छोटे मोटे भी इश्यूज हो रहे होते हैं, जब ओवर थिंकिंग कर रहे होते हैं तो माइंड उनको बहुत बड़ा बना देता है और कहीं हमें ऐसा लगना लगता है कि पता नहीं कितना हमारे साथ गलत होने वाला है, पता नहीं कितना गलत हो रहा है। एक वर्स्ट आउटकम हम विजुलाइज करने लगते हैं अपने मन में और परेशान होते हैं और हमें लगता है कि जैसे हमारा कोई कंट्रोल ही नहीं है किसी भी चीज़ पर। तो यहाँ पर देखिए मेरा कहने का मतलब यही है कि थोड़ा सा पॉज करके आपने अपनी सेल्फ टॉक को इस वीक ज़रूर ज़रूर ऑब्जर्व करना है, क्योंकि जब आप ऐसा करेंगे आपको एहसास होगा कि एक्सटर्नल फ्रंट में चीज़ें इतनी भी गलत नहीं हो रही हैं, इतना भी कुछ मेजर ख़राब नहीं हो रहा है जितना आपका मन आपको बता रहा है। इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। तो फिर से कहूँगी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होगा इस वीक एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में आप रहें, पॉजिटिव सेल्फ टॉक करें, क्योंकि अगर आपने ऐसा करा इस वीक को आप बेहतर करेंगे, नहीं तो फिर आप बहुत परेशान हो सकते हैं और हो सकता है कि रात को आपको नींद भी ना आए। तो फिर से मैं कहूँगी कि इस चीज़ का ख्याल रखें कि नेगेटिव थॉट्स आपको ओवर पावर ना करें, एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में रहें, एक पॉजिटिव सेल्फ टॉक करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए जस्टिस का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि बहुत ही लॉजिकली आप चीज़ों को डील कर रहे हैं। आपका ब्रॉडर लेवल के लिए मकसद रह रहा है कि आप बहुत फेयर तरीके से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, आप पार्शियल नहीं होना चाह रहे हैं। कोई डिसीजन, कोई चॉइस अगर लेनी है तो उसके प्रोज एंड कॉन्स को देखते हुए उनके you know advantages and disadvantages के बारे में अच्छे से you know देखते हुए ही आप वो डिसीजन, वो चॉइस लेना चाह रहे हैं। और देखिए जस्टिस का कार्ड ये भी कहता है कि पीछे आपने जितना एफर्ट जिस भी चीज़ के लिए किया आपको उतना ही उसी चीज़ से इस वीक मिलेगा। क्योंकि देखिए ब्रॉडर लेवल के लिए फिर से कहूँगी, जस्टिस का कार्ड फियर एनर्जीज की बात करता है और फेयर एनर्जीज़ का मतलब ये नहीं होता कि हमारे साथ सब कुछ बेहतर होगा। फेयर एनर्जीज़ का मतलब ये होता है हमने पीछे अगर किसी के साथ अच्छा किया तो हमें इस वीक ज़रूर उसका एक पॉजिटिव आउटकम या फिर हमारे साथ कुछ अच्छा होगा। हमने एफर्ट किया तो हमें पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा, हमने एफर्ट नहीं किया पीछे तो हमें you know एक पॉजिटिव आउटकम नहीं मिलेगा, जो हम चाहते हैं उसको हम नहीं अचीव कर पाएंगे। तो यहाँ पर मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल दिए हैं कि इस वीक जस्टिस की एनर्जीज रह रही हैं और जस्टिस आपके साथ ज़रूर होगा। आपको फाइनली ऐसा लग सकता है कि भाई जो मैं डिज़र्व करता था वो मिल, मुझे मिला, चाहे वो अच्छा हो चाहे वो बुरा हो, क्योंकि ये जस्टिस का कार्ड है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोर्ट कचहरी आप विजिट कर रहे हैं, किसी जज वकील को मिल रहे हैं, और ज़रूरी नहीं है कि किसी प्रॉब्लम किसी इशू की वजह से आप मिल रहे हैं। कभी-कभी पेपर वर्क होता है, ड्राइविंग लाइसेंस हो रहा है होता है और इस तरीके की बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से भी हमें कोर्ट विजिट करना पड़ता है, जज वकील को मिलना पड़ता है। इक्का दुक्का लोगों के लिए कोई इशू और कोई प्रॉब्लम भी हो सकती है, लेकिन सिर्फ इक्का दुक्का लोगों के लिए ही रहेगी, क्योंकि ये वीकली रीडिंग है तो बहुत बड़ा कोई मसला या बहुत बड़ी चीज़ नहीं रहेगी। और इनफैक्ट जस्टिस का कार्ड प्रॉब्लम और मसलों की बात भी नहीं करता है, तो आप बिल्कुल भी ये ना सोचें कि कुछ गलत होने वाला है। बस you know emotions, feelings missing रह सकती हैं, लॉजिकली चीज़ों को डील करना चाह सकते हैं और कभी-कभी in a very balanced way हमें ऐसा करना भी चाहिए। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए वॉइड ऑफ कोर्स मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है nothing will come out of this situation. और देखिए इस कार्ड की एनर्जी ज़्यादा प्रोफेशनल फ्रंट की एनर्जी से मैच करती हुई दिख रही हैं, क्योंकि प्रोफेशनल फ्रंट में हमने देखा आप ओवर थिंक कर रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, स्ट्रेस आपको किसी चीज़ के लेकर हो रहा है और यहाँ पे nothing will come out of this situation का कार्ड कहता है कि आप जो इतनी फिक्र कर रहे हैं ना, परेशानी कर रहे हैं, इससे कुछ भी गलत नहीं होगा। मतलब आप समझ रहे हैं ना मेरी बात कि इस परेशानी का कोई you know concrete base नहीं है, ये सिर्फ आपके मन की क्रिएशन है। कहीं गाइडेंस का कार्ड भी इसी चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करता है। तो प्लीज़ आप फिक्र ना करें, आप चिंता ना करें, सिर्फ पॉजिटिव सेल्फ टॉक करें, पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में रहें। यकीन मानिए जितना वर्स्ट आउटकम आपका माइंड आपको बता रहा है इतना कुछ भी नहीं होने वाला है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए मरकुरी ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
चलिए लिब्रास, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फोर ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक या तो आप थोड़ा सा बैक स्टेप ले रहे हैं, विड्रॉ कर रहे हैं स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में, या फिर बहुत कुछ एक्टिविटीज़ आपके प्रोफेशनल फ्रंट में नहीं हो रही हैं और दोनों ही सिनेरियो में थोड़ा सा एक रेस्ट लेने वाली, रेस्ट करने वाली एनर्जी ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं। और यहाँ पे देखिए सब लिब्रास के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे आपने बहुत एक्टिवली हर चीज़ में खुद को इन्वॉल्व किया, आप थोड़ा सा थक गए, आप थोड़ा सा एग्जॉस्ट हो गए और इस वीक आपको लग रहा है कि भाई थोड़ा सा आराम करना बनता है, अपनी एनर्जीज़ को रिजुविनेट करना बनता है और आप इसी पे ही फोकस कर रहे हैं। कुछ के लिए जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कि हो सकता है आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कोई खास एक्टिविटी नहीं हो रही है और आपको लग रहा है कि भाई खाम खा you know अपना टाइम वेस्ट करना है तो आराम ही कर लेते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत एनर्जेटिक नहीं महसूस कर रहे हैं। अब देखिए मैं ये नहीं कह रही कि आपकी हेल्थ को लेकर कुछ इश्यूज हो रहे हैं। कभी-कभी होता है ना कि हम बड़ा लेथार्जिक सा फील कर रहे होते हैं, बड़ी एक लेज़ी वाली एनर्जीज होती हैं और हमारा मन नहीं करता है बहुत ज़्यादा चीज़ों में इन्वॉल्व होने का, हमें लगता है कि थोड़ा सा आराम कर लें। तो देखिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। ब्रॉडर लेवल के लिए ये कार्ड कहता है आप चीज़ों से या तो विड्रॉ कर रहे हैं या फिर सिचुएशंस ऐसी हैं जहाँ पर अगर आप पार्टिसिपेट करना भी चाह रहे हैं तो नहीं कर पा रहे हैं और कहीं इसीलिए या फिर अदरवाइज फिर से मैं कहूँगी अपनी एनर्जीज़ को रिजुविनेट या तो आप करना चाह रहे हैं या फिर फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन से रिलेटेड एक प्लानिंग, एक स्ट्रेटेजी आप बनाना चाह रहे हैं या फिर बना रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है या तो एक से ज़्यादा चीज़ों में आप इस वीक इन्वॉल्व हैं या फिर ओवरऑल ही you know एक बैलेंस आप लाना चाह रहे हैं। आप कहीं टोटली किसी भी चीज़ में खुद को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं और ना ही टोटली उस चीज़ से विड्रॉ कर रहे हैं। तो देखिए in and out, up and down वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं तो फिगर है ये एक you know पतली सी रस्सी के ऊपर खड़े हुए हैं और बैलेंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो बहुत सारे लिब्रास के लिए हो सकता है कि आप किसी दो चीज़ों में या तो बैलेंस बना रहे हैं, कुछ के लिए प्रोफेशनल फ्रंट और पर्सनल फ्रंट हो सकता है जिसमें एक बैलेंस लाना चाह रहे हैं। कुछ के लिए जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि आप बहुत सारी चीज़ों में इन्वॉल्व हैं तो कहीं सब चीज़ों को एक साथ मैनेज कर रहे हैं और इसी चीज़ से रिलेटेड एक बैलेंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ के लिए बहुत फन, मज़ा, मस्ती हो सकता है इन्हीं सब चीज़ों को मैनेज करना या फिर बैलेंस बनाना। कुछ के लिए थोड़े से इश्यूज, थोड़े से मसले हो सकते हैं। लेकिन देखिए ओवरऑल के लिए दोनों ही फ्रंट्स के कार्ड किसी भी नेगेटिव एनर्जी की बात नहीं कर रहे हैं, किसी भी ख़राब चीज़ के होने की बात नहीं कर रहे हैं।
कहीं you know एक न्यूट्रल सी एनर्जीज वाले कार्ड्स आपके लिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए हैं। और यहाँ पर देखिए किसी चीज़ को लेकर एक एक्सचेंज भी हो सकता है आप कर रहे हो। अब एक्सचेंज भी सबके लिए डिफर करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, कुछ के लिए हो सकता है किसी ने आपको कोई गिफ्ट दिया या फिर कोई भी चीज़ उनकी तरफ से आपके लिए रही और आप उनको वापस किसी भी फॉर्म में you know उस चीज़ को कर रहे हैं। तो ऐसी ही एनर्जीज इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही हैं, क्योंकि ये मनी का कार्ड है तो हो सकता है मनी, पैसा आपका खर्चा हो रहा है। और ब्रॉडर लेवल के लिए देखिए कहीं एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा नहीं महसूस कर रहे हैं, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ वीकली रीडिंग है। तो यहाँ पर हम सिर्फ इस वीक के बारे में ही कह रहे हैं कि बहुत up and down, in and out वाली एनर्जीज रह रही हैं। होता है ना कभी-कभी हम किसी चीज़ को लेकर बहुत एंथुजियास्टिक होते हैं, दूसरे ही पल हम बहुत डीमोटिवेटेड हो जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल बताया कैसे up and down, in and out वाली एनर्जीज रह सकती हैं। एंड अब देखते हैं कि इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए क्या कार्ड है। तो यहाँ पे न्यू मून इन स्कॉर्पियो का कार्ड है और ये कार्ड कहता है वर्क थ्रू योर फियर्स। तो ये कार्ड कहता है कि हो सकता है किसी चीज़ को लेकर मन ही मन एक फियर, एक इनसिक्योरिटी आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए ये दोनों में से किसी भी फ्रंट के लिए हो सकता है और इनफैक्ट ओवरऑल की ही एनर्जीज के लिए हो सकता है और ये पर्सनल फ्रंट के लिए मुझे ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। तो जिस भी लाइफ के एरिया में आप ऐसा महसूस कर रहे हैं, यहाँ पर ये कार्ड अगेन आपको यही मैसेज दे रहा है कि अपने फियर्स को अगर आपने ओवरकम नहीं किया तो आप परेशान हो सकते हैं। और देखिए मैंने बहुत बारी वीडियोस में बोला है, ये जो फियर्स होते हैं ना, इनका कोई बेस नहीं होता, इनका कोई तत्व नहीं होता, ये बेसलेस होते हैं और ये सिर्फ और सिर्फ एक थॉट होते हैं। अगर हम इनको एनर्जी देने लगते हैं ये बहुत पावरफुल हो जाते हैं, हमें भी ओवर पावर करते हैं और इतना हम इस फियर की एनर्जी में गुम हो जाते हैं कि कभी-कभी कोई वैलिड रीज़न ही नहीं होता और हम परेशान हो रहे होते हैं, हम घबरा रहे होते हैं। जब हम पॉज करके अपनी सेल्फ टॉक को ऑब्जर्व करते हैं, चीज़ों को बहुत डीपली एनालाइज करते हैं, तो हमें रियलाइज़ होता है कि अरे भाई कोई बात ही नहीं है, ये तो सिर्फ मन का एक फियर है जो कि हमें परेशान कर रहा है। और अगर जेन्युइनली भी कोई ऐसा रीज़न है जिसकी वजह से फियर आपके मन में आ रहा है, तो देखिए जितना आप फियर पे फोकस करेंगे ना उतना ही फियर बढ़ेगा। तो आप थोड़ा सा अगर फियर से अपना फोकस हटा के उसके सोल्यूशन पे आप फोकस करेंगे तो ज़रूर आपको कोई हल मिलेगा, आप इन्हीं एनर्जीज़ को ओवरकम कर पाएंगे और ओवरऑल अपनी लाइफ में चीज़ों को भी आप बेहतर कर पाएंगे। तो इस चीज़ का ख्याल ज़रूर रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए एरीज साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है बैलेंस, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक आप बहुत मॉडरेटली हर चीज़ को डील करना चाह रहे हैं। हो सकता है कि पीछे आप थोड़ा सा एक्सट्रीमिस्ट वाली एनर्जीज में थे, जहाँ पे या तो आप बहुत ज़्यादा ही एक्सट्रीम एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे थे या फिर बहुत ज़्यादा ही एक्सट्रीम तरीके से विड्रॉ कर रहे थे, कहीं एक बैलेंस आप नहीं मेंटेन कर पा रहे थे। और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि बैलेंस मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। और कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे अगर आप ऐसी एनर्जीज में नहीं भी थे तो भी इस वीक हर चीज़ को बहुत ही बैलेंस तरीके से, मॉडरेट तरीके से आप डील करना चाह रहे हैं। आपको ऐसा लग सकता है कि भाई ना तो आपने ज़रूरत से ज़्यादा किसी चीज़ को परस्यू करना है और ना ही आपने ज़रूरत से ज़्यादा बैक स्टेप लेना है। एंड इस वीक कहीं पीस मेंटेन करना, सुकून रखना आपके लिए बहुत बहुत अहम रह रहा है। कितनी बारी होता है ना, हम अपने गोल्स, अपने विशेस या फिर अपने डिज़ायर्स के पीछे इतना फैनेटिकली पड़ जाते हैं और इतना उनको परस्यू करते हैं कि हम अपना पीस ऑफ माइंड खो देते हैं। और इस वीक कहीं you know आपको ऐसे लग रहा है कि भाई अगर हमारा गोल, हमारा मकसद हमें मिलेगा बहुत अच्छी बात है, लेकिन हम इन द प्रोसेस अपना पीस ऑफ माइंड, अपना सुकून नहीं खोएंगे। बहुत ही एक तरीके से, तरीके से भी नहीं मैं कहूँगी, बैलेंस तरीके से चीज़ों को डील करेंगे। और trust me Scorpios, this is the ideal situation, क्योंकि जब भी, भी हम टू मच या टू लेस करते हैं तब फिर कहीं you know at the end of the day खुद को ही हम परेशान कर रहे होते हैं। तो कुछ इस तरीके की एनर्जीज हैं। और वहीं फिर से कहूँगी ये एक आइडियल सिचुएशन भी होती है जो लोग ऐसी एनर्जीज में नहीं हैं। आपके लिए मैसेज है कि जो भी करें बहुत ही बैलेंस तरीके से करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। ये कार्ड बहुत ही एक एंथुजियास्टिक, एक्साइटेड वाली एनर्जीज की बात करता है। जो भी आप अपने पर्सनल फ्रंट में चाह रहे हैं उसको लेकर बहुत मोटिवेटेड भी रहने की बात करता है। और हो सकता है कि अगेन मैं कहूँगी जो भी आप चाह रहे हैं उसी से रिलेटेड आप बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। और इस वीक कहीं आप बियॉन्ड द पॉइंट घबरा नहीं रहे हैं, डर नहीं रहे हैं, बोल्डली करेजियसली हर चीज़ को डील कर रहे हैं। आपके साथ कोई अच्छा कर रहा है तो आप उसके साथ बहुत अच्छा कर रहे हैं, लेकिन अगर कोई हल्का सा भी आपके साथ गलत कर रहा है तो फिर आप उसको छोड़ भी नहीं रहे हैं। कभी-कभी होता है ना, हम बड़ी अजीब वाली एनर्जीज में होते हैं जहाँ पे हमें लगता है we don't want to take any shit, हम किसी की भी फालतू बात बर्दाश्त नहीं करेंगे। भाई आप अच्छे से अगर चाहते हो कि हम ट्रीट करें तो फिर आपको भी एक अच्छा बिहेवियर रखना पड़ेगा। तो कहीं इस तरीके की भी एनर्जीज कुछ स्कॉर्पियोज की रह सकती हैं।
एंड क्योंकि यहाँ पर क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है तो कुछ स्कॉर्पियोज के लिए भी हो सकता है कि कोई फीमेल जो कि ऐसी एनर्जीज में रहती हैं या फिर ऐसी एनर्जीज उनकी हैं, उनकी तरफ से एक सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनर्जीज रह रही हैं। तो ओवरऑल देखिए पर्सनल फ्रंट काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए be bold and make the first move का, का मैसेज है। तो कहीं देखिए जो आपकी पर्सनल फ्रंट की एनर्जीज हैं वही आपके लिए गाइडेंस भी है। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी जो भी स्कॉर्पियोज अपने गोल और मकसद को अचीव करना चाहते हैं और मन ही मन उनको ऐसा लग रहा है कि भाई वो बोल्डली करेजियसली इसको परस्यू करना चाहते हैं लेकिन किसी भी रीज़न की वजह से नहीं कर पा रहे हैं, बहुत ही क्लियर आपके लिए मैसेज है, be bold and make the first move. आप डरें ना, आप घबराएं ना, बहुत ही करेजियसली आप अपना इनिशिएटिव लें, एक्शन लें। ये आप लोगों के लिए इस वीक के लिए गाइडेंस है। जो भी आप चाह रहे हैं, जिस भी चीज़ को अगेन मैं कहूँगी आप अचीव करना चाह रहे हैं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Gemini साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए सैजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में ब्रॉडर लेवल के लिए एक सक्सेस, एक विक्ट्री आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि literally you know success victory मिल रही है, यानी कि पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप बहुत एफर्ट कर रहे थे, बहुत मेहनत कर रहे थे तो एक पॉजिटिव आउटकम, पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिल रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है, आपको ऐसे लग रहा है कि बहुत जल्दी आप अपने गोल को अचीव कर लेंगे, अपने मकसद को पालेंगे और इसीलिए एक सेंस ऑफ विक्ट्री आप महसूस कर रहे हैं। जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं या अदरवाइज भी प्रोफेशनली आपसे कनेक्टेड हैं, वो कहीं आपको काफ़ी अप्रिशिएट करते हुए दिख रहे हैं, काफ़ी you know एक उनकी तरफ से अहमियत, इंपॉर्टेंस भी आपको मिलती हुई दिख रही है। तो नटशेल में ये वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि थोड़े से क्रिटिकल, थोड़े से जजमेंटल आप पर्सनल फ्रंट में हो रहे हैं। अब देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए अगर मैं आपको बताऊं तो कहीं इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं और इसके लिए सब सेजिटेरियस के लिए डिफरेंट रीजंस होंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे आप चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर बहुत सेंटिमेंटल हो रहे थे, इमोशनल हो रहे थे और कहीं इसी वजह से आप बहुत परेशान भी हो रहे थे, मायूस भी हो रहे थे।
इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि बस बहुत हो गया, अब आपने ना इन इमोशंस, फीलिंग्स की वजह से खुद को हर्ट नहीं करना है, आपने माइंड से हर चीज़ को डील करना है। एक प्लानिंग, एक स्ट्रैटेजी आप बनाते हुए दिख रहे हैं और बहुत ब्लंट, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड अपने कम्युनिकेशन में होते हुए दिख रहे हैं। एंड कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई फीमेल या फिर मेल जिनकी फेमिनिन एनर्जीज हैं और वो थोड़े से लॉजिकल हैं, थोड़ा सा माइंड से चीज़ों को डील करते हैं, उनकी तरफ से एक काफ़ी सपोर्टिव एनर्जीज हैं। तो ब्रॉडर लेवल के लिए देखिए बहुत ही क्लैरिटी के साथ आप चीज़ों को डील कर रहे हैं। इनफैक्ट एक वर्ड और ऐड करना चाहूँगी, क्लैरिटी और लॉजिक के साथ चीज़ों को आप डील कर रहे हैं। इमोशंस और फीलिंग्स की वजह से खुद को कंफ्यूज नहीं होने दे रहे हैं। जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, सिर्फ और सिर्फ उसी के ऊपर आप फोकस करते हुए दिख रहे हैं। इन द प्रोसेस एक डिटैच्ड तरीके से भी आप चीज़ों के साथ या फिर लोगों के साथ रह रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है फुल मून और ये कार्ड कहता है सरेंडर टू द डिवाइन। तो इस वीक आप जितना एक डिवाइन को सरेंडर करने वाली एनर्जीज में रहेंगे, एक कंप्लीट फेथ, एक कंप्लीट ट्रस्ट डिवाइन या जिन भी गॉड को आप मानते हैं उनके ऊपर रखते हुए चीज़ों को डील करेंगे, उतना ही इस वीक की एनर्जीज को आप बेहतर करेंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of indigo blue इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था सजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द चैरियट और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर बहुत कॉन्फिडेंटली, बहुत असर्टिवली अपने गोल, अपने मकसद की तरफ एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। इन द प्रोसेस काफ़ी will power, determination, courageous, bold energies भी रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए जब भी हम ऐसी एनर्जीज में होते हैं हम अपने गोल, अपने मकसद को पा ही लेते हैं, क्योंकि चैरियट का कार्ड ट्रैवल को भी रिप्रेजेंट करता है। तो कुछ कैप्रिकॉन्स के लिए हो सकता है कि या तो इस वीक आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर ट्रैवल से रिलेटेड प्लानिंग, ट्रैवल से रिलेटेड एक सोच आपके मन में रह रही है। और ओवरऑल के लिए देखिए ये कार्ड विक्ट्री और सक्सेस की बात करता है। तो किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक विक्ट्री, एक सक्सेस भी या तो आपको मिल रही है या फिर कुछ ऐसा आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है जिससे कि आपको ऐसी फीलिंग हो सकती है कि यस, अब आगे जाके जो भी आपका गोल है, मकसद है, आप उसको अचीव कर ही लेंगे, आपको वो सक्सेस, वो विक्ट्री मिल जाएगी जो आप चाह रहे हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए अवेकनिंग का कार्ड है। तो देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत एक बोल्ड एनर्जीज रह रही हैं, कहीं एक मूवमेंट रह रही है, शिफ्ट रह रही है, ग्रोथ प्रोग्रेस पे फोकस कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन पर्सनल फ्रंट में एक स्टक सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। तो मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज आप लोगों के लिए पर्सनल और प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही हैं। और पर्सनल फ्रंट की बात करें तो हो सकता है आपको इस वीक ऐसा लग रहा है कि आपके हाथ बंधे हुए हैं, पैर बंधे हुए हैं, बहुत कुछ करना चाहते हैं, नहीं कर पा रहे हैं, कुछ कॉम्प्रोमाइजेस, कुछ एडजस्टमेंट्स, कुछ सैक्रिफाइसेस या तो आप कर रहे हैं या फिर आपको करने पड़ रहे हैं। और इन द प्रोसेस अवेकनिंग का कार्ड कहता है कि एक रियलाइजेशन, एक एहसास काफ़ी सारी चीज़ों का रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए जब भी भी ये कार्ड आता है हम ये कहते हैं कि ज़रूर कुछ एडजस्टमेंट्स, कुछ कॉम्प्रोमाइजेस आपको करने पड़ रहे हैं या फिर आप कर रहे हैं, लेकिन बियॉन्ड द पॉइंट आप इन्हीं सब चीज़ों को लेकर परेशान नहीं हो रहे हैं, क्योंकि अवेकनिंग कहीं एक रियलाइजेशन के साथ इन्हीं चीज़ों को करने की बात करता है। और देखिए आप ओवरऑल ही अगर लाइफ को देखें तो ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है कि जो हम चाहते हैं हरदम हमें वही चीज़ मिल जाए, हमारे हिसाब से चीज़ें हों। छोटे मोटे कॉम्प्रोमाइजेज, एडजस्टमेंट्स करने पड़ते हैं, इसी का नाम ज़िंदगी है। बट इन द प्रोसेस हमें एक चीज़ का ज़रूर ज़रूर ख्याल रखना चाहिए, हमें वो कॉम्प्रोमाइजेज, एडजस्टमेंट्स नहीं करने चाहिए जिनके लिए हम रेडी नहीं हैं या फिर जो हम बिल्कुल भी नहीं करना चाहते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। अदरवाइज फिर से मैं आपको बता दूं, पर्सनल फ्रंट में कुछ खास नहीं हो रहा है, एक्स्ट्रा एनर्जीज इस वीक रह सकती हैं। और क्योंकि ये वीकली रीडिंग है तो मैं ये नहीं कह रही हूँ कि बहुत बड़ा कोई मसला हो रहा है, प्रॉब्लम हो रही है। लाइफ है, जैसे कि मैंने आपको अभी कहा, छोटे मोटे इश्यूज, मसले रहते हैं, तो वैसी सी एनर्जीज रह सकती हैं, लेकिन प्रोफेशनल फ्रंट काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए न्यू मून इन पाइसेस का कार्ड है और ये कार्ड कहता है मेडिटेट एंड कॉन्टम्पलेट। तो कहीं देखिए इसी तरीके की एनर्जीज आपके पर्सनल फ्रंट में रह भी रही हैं, क्योंकि जैसे कि मैंने अभी आपको बताया स्टक फील कर रहे हैं, बहुत कुछ करना चाहते हैं, नहीं कर पा रहे हैं, तो आप थोड़ा सा अगर मेडिटेट करेंगे, कॉन्टम्पलेट करेंगे, यानी कि अपने मन को शांत करके, यहाँ पर मैं ये नहीं कहूँगी कि लिटरली आपको मेडिटेशन करनी है, जो भी चीज़ आपके लिए वर्क करती है उसी चीज़ को फॉलो करके अगर आप अपने मन को शांत करके यूनिवर्स की एनर्जी से कनेक्ट करते हैं या फिर खुद के साथ ही कनेक्ट करते हैं, तो जो भी चीज़ें अगर आपको बॉदर कर रही हैं या फिर जिस भी चीज़ का आप जवाब चाह रहे हैं, हल चाह रहे हैं, वो आपको मिल जाएगा। एंड एस्ट्रोलॉजी से सेजिटेरियस साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द मैजिशियन और इसके लिटरल मीनिंग को देखें तो कहीं मैजिकल एनर्जीज की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए मैजिकल एनर्जीज का मतलब ये नहीं है कि कोई जादू टोना हो रहा है, कुछ एकदम से मिराकुलस हो रहा है। इसका मतलब ब्रॉडर लेवल के लिए ये है कि किसी चीज़ को अगर आपने एक्सपेक्ट नहीं किया, आपने उम्मीद खोई, वो इस वीक या तो आपको मिल रही है या फिर उसी को लेकर एक उम्मीद आपकी बन रही है। इक्का दुक्का लोगों के लिए कोई मिराकल भी रह सकता है, लेकिन फिर से कहूंगी ब्रॉडर लेवल के लिए जो चीज़ आपने एक्सपेक्ट नहीं करी थी या फिर उम्मीद छोड़ दी थी वो इस वीक हो रही है। एंड ओवरऑल के लिए अगर हम देखें तो बहुत ही विल पावर डिटर्मिनेशन के साथ, इनफैक्ट मैं कहूँगी लॉजिक के साथ आप अपने गोल मकसद को परस्यू करते हुए दिख रहे हैं, एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं और कहीं यूनिवर्स की तरफ से भी एनर्जी सपोर्टिव रहती हुई दिख रही हैं। या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि आपकी और यूनिवर्स की एनर्जीज अलाइन है, जो आप चाह रहे हैं उसको मैनिफेस्ट कर पा रहे हैं या फिर उसी को मैनिफेस्ट करने से रिलेटेड बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस रहता हुआ दिख रहा है। तो ओवरऑल प्रोफेशनल फ्रंट इस वीक काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि मैजिशियन मेल फिगर को रिप्रेजेंट करता है तो कुछ के लिए हो सकता है कोई इंसान जिनकी मैस्कुलिन एनर्जीज हैं उनकी तरफ से बहुत एक सपोर्ट, बहुत एक कोऑपरेशन मिल रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक प्रेशर, एक बर्डन स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि आपने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज अपने ऊपर ली हुई हैं, शायद आप लोगों को ना नहीं कह पा रहे हैं, आप अपना तो काम कर ही रहे हैं और भी जो आपके लव्ड वंस हैं, क्लोज वंस हैं, उनका भी काम कर रहे हैं, उनकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज आप निभा रहे हैं। और जब भी, भी ये कार्ड आता है मैं एक और चीज़ कहती हूँ कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप इन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को कम करें, अपने बर्डन, अपने प्रेशर को ऑफलोड करें, क्योंकि इस वीक आप नहीं इस चीज़ को समझ पाएंगे, लेकिन आगे चलकर इसी वजह से आपकी फिजिकल बॉडी में इश्यूज हो सकते हैं, आपकी मेंटल हेल्थ खराब हो सकती है। तो फिर से मैं कहूँगी एक बैलेंस अपनी एनर्जीज में स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में ज़रूर लेकर आएँ। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए गिबियस मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है you are very close to achieving your goal. तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स के कार्ड कहीं गोल मकसद के करीब होने की या फिर उनको अचीव करने की बात करते हैं। मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि उनको अचीव करने के लिए you know आप बहुत करीब हैं उस चीज़ के।
और इस टाइम पे थोड़ा सा सब्र, थोड़ा सा पेशेंस, थोड़ा सा फेथ रखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जितना हम अपने गोल को अचीव करने के करीब होते हैं उतना ही एट टाइम्स, मैं हमेशा नहीं करूँ कहूँगी, लेकिन कभी-कभी ना हमें एक फियर आ जाता है कि कहीं इतना नज़दीक आकर नहीं पाया तो। तो फिर से कहूँगी कि फेथ रखें, यूनिवर्स पे ट्रस्ट रखें और बहुत ब्यूटीफुल आपको कार्ड मैसेज भी दे रहा है कि आप अपने गोल को अचीव करने के बहुत करीब हैं, तो आप एक इत्मीनान भी रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए वीनस ग्रह का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वाइसेस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द एम्प्रेस. और एम्प्रेस कहीं टैरो में अबंडेंट एनर्जीज की बात करती है। अबंडेंट एनर्जीज का मतलब है कि किसी भी चीज़ की कमी नहीं होगी, किसी भी चीज़ का लैक नहीं होगा, जो भी आपको चाहिए भरपूर होगा या फिर उससे थोड़ा सा ज़्यादा होगा। और ब्रॉडर लेवल के लिए अगर हम देखें तो कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। एंड अदरवाइज देखें तो ये कार्ड कहता है किसी भी चीज़ को लेकर अगर पीछे आप बहुत एफर्ट कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे, तो एक पॉजिटिव आउटकम, एक पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिलता हुआ दिख रहा है और बहुत ही कंफर्टेबली, बहुत ही आसानी से चीज़ें होती हुई दिख रही हैं। यहाँ मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि बहुत इस वीक आप चीज़ों को लेकर, अपने काम को लेकर कंफर्टेबल होते हुए दिख रहे हैं। किसी भी तरीके का डिस्कम्फर्ट नहीं रह रहा है, किसी भी तरीके की परेशानी नहीं रह रही है। जो भी हो रहा है आप उसको भरपूर इंजॉय कर रहे हैं। और ब्रॉडर लेवल के लिए फिर से मैं कहूँगी काफ़ी अच्छी एनर्जीज इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहती हुई दिख रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि किसी भी news, message, email, phone call का अगर आप वेट कर रहे थे या फिर नहीं भी कर रहे थे तो इस वीक मिलता हुआ दिख रहा है। और कहीं ये न्यूज़, मैसेज, फ़ोन कॉल बहुत ही प्रैक्टिकल, बहुत ही रियलिस्टिक कोई न्यूज़ आप लोगों के लिए लाता हुआ दिख रहा है। एंड कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी आप चाह रहे हैं उसी से रिलेटेड अपनी नॉलेज और गेन करने पे फोकस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कोई स्किल आप अपडेट कर रहे हैं। अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं तो फिगर हैं, उनके सामने बहुत सारी किताबें पड़ी हुई हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कि नॉलेज गेन कर रहे हैं, स्किल अपडेट कर रहे हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई you know आपके घर में बच्चे हैं या फिर अगर आप खुद पेरेंट हैं तो आपके बच्चे हैं, आप उनको पढ़ा रहे हैं, उनके एकेडमिक्स, उनकी पढ़ाई लिखाई पे आप फोकस कर रहे हैं या फिर आप खुद ही कोई चीज़ पढ़ रहे हैं। और यहाँ पे देखिए प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड ही या फिर you know academics वाली पढ़ाई ही पढ़ाई नहीं होती है। अगर हम you know एक कुकिंग करते हैं तो कुकिंग से रिलेटेड भी हम कोई कोर्स अगर ज्वाइन कर रहे हैं तो वो भी एक स्किल को अपडेट करना हो जाता है। तो इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। एंड थोड़ा सा प्रैक्टिकल, थोड़ा सा रियलिस्टिक होकर आप चीज़ों को डील कर रहे हैं, लेकिन थोड़े से इमेच्योर भी आप चीज़ों को लेकर हो सकते हैं। ये इमेच्योर एनर्जी सब पाइसेस के लिए डिफर करेंगी, लेकिन एक स्टबन, एक जिद वाली इमेच्योरिटी रह सकती है, या फिर एक इम्प्रैक्टिकल या इमेच्योर प्रैक्टिकलिटी आपकी तरफ से रहती हुई दिख रही है। तो थोड़ा सा ख्याल रखें कि मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील करें। किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप नहीं कॉन्फिडेंट महसूस कर रहे हैं या नहीं श्योर हो पा रहे हैं, आपको नहीं समझ में आ रहा है, तो जिस भी इंसान को आप बहुत ट्रस्ट करते हैं उनसे आप बात कर लें, उनसे आप डिस्कस कर लें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए न्यू मून इन एरीज का कार्ड है और ये कार्ड कहता है it's time to take action. तो जो भी आप चाहते हैं उसी से रिलेटेड बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस वीक आप एक्शन इनिशिएटिव्स लें, क्योंकि कितनी बारी होता है ना, हम बस सोचते ही रहते हैं, हमें लगता है हमें ये करना है, ये करना है, हम करते नहीं हैं और फिर हम उन चीज़ों को मिस करते हैं और बाद में हमें अफसोस होता है कि काश उस टाइम पे ना इतना मन कर रहा था और अंदर से महसूस भी हो रहा था कि एक्शन ले लें, पर एक्शन लिया नहीं और अब उस अपॉर्चुनिटी को मिस कर दिया। तो फिर से कहूँगी, जो भी चाहते हैं या फिर मन में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, एक्शन नहीं ले पा रहे हैं, तो इस वीक ज़रूर एक्शन इनिशिएटिव्स लें उसी चीज़ को लेकर। एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।